हेलो दोस्तों आज माई आप लोगों के लिए देश्टे दो साल के बच्चों के लिए टोपी बनाना बता हूंगी यह टोपी बनाने में बहुत ही असान है देखें यहां हम यहां से इस टोपी को हम शुरू करते हैं यहां से, दस फंदा ढलते हैं, और दस सलाई बुनने के बार, दस फंदा ढल लिए, दस सलाई बुनने के बार, किनारे से एक तरप से, एक एक फंदा भरां के, जब मेरा 22 या 20 जो भी फंदा हो जाएगा, तो रहाना बंद कर देंगे, यहां बीच में हम, चार सलाई प्ले न बढ़ाएंगे न घटाएंगे उसके बाद फिर एक एक करके हम यहां से घटाना सुरू करते हैं और जब 10 फंदे बसते हैं तो हमने 10 फंदा जब हो गया घटा के तो फिर यहां 20 सलाई बुनेंगे बीच में यह 10 रो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नव दस दस रो यान बीच सलाई फिर ओई उसी बिधी से जैसे कि हमने फंदा को बढ़ाते हुए 20 फंदा पर आये थे फिर यहां 4 सलाई प्रेन बुने फिर एक एक फंदा करके घटाते हुए 10 फंदा पर आएंगे और 10 सलाई बुनने के बाद हम इसको बंद कर देंगे फिर उपरी पोर्शन से हम यहां से एक एक फंदा सभी सलाई से एक एक फंदा उठाते हुए इसमें टोटल बहत्तर फंदे हैं उसको बना के हम इस तरह से टोपी बनाएंगे तो चलिए देखिए कैसे हम बनाते हैं इस टोपी को और इस वीडियो टोपी को बनाने के लिए वीडियो को अंतक देखि अगर किसी तरह का प्रॉब्लेम हो, कॉमेंट करें, अच्छा लगाओ, तो भी कॉमेंट करें, चलिए शुरू करते हैं, टोपी बनाना, हम एक साल के बच्चों के लिए टोपी बनाएंगे, देखें, हम फंदा कैसे डालेंगे, वो भी देख लीगे, हम इसमें इसको धागा क्वाइशे कर देंगे, दोनों अंगली में फासाएंगे, इस तरह से, दोपंदा निकल गया, फिर इसी तरह से अंगटा में, हम लिए, तीन, चार, पांच, छो, शाथ, आठ, नव, दस, हम दस फंदा डाल लिए, अब इसको हम सीधा सीधा बनाएंगे, सिधा सिधा, दस लाइन बनाएंगे, दस लाइन यानी पांच, देखिए हम कैसे बूनेंगे, सो देखिए, अब इधार से भी हम पहले फंदा को, इसे उतार लेंगे, अधागा इस तरफ करते हुए, सीधा ही बूनेंगे, इसी तरह हम दस लाइन बूनेंगे, पर दागा आपने दर पढ़के, एक फंदा सिधा बूनेंगे, देखिए, जब हम दस लाइन बून लेंगे, तो इस पांच गो पंगती हो जाएगा, एक, दू, तीन, चार, पांच, पंगती होगे, यानि दस लाइन, अब हम यहाँ फंदा बढ़ाना सुगू करेंगे, पहले फंदा को, हम इसे उतार लेंगे, अब यहाँ से फंदा निकालेंगे, एक फंदा, हम किनारे से बढ़ाएंगे, और सिधा इसको बुनेंगे, एक ही तरफ से फंदा बढ़ाना है, दोनों तरफ से निकाले, फिर हम इस फंदा को तार लेंगे, इधर से, हम सिधा ही बुनेंगे, यह पूराई बॉर्डर सिधा सिधा ही बनेगा, दखे हम इस तरह से, इधर से किनारे से एक फंदा बढ़ाएंगे, जब मेरा 21 फंदा हो जाएगा, एक साल के बच्चे के लिए टोपी है, जब मेरा 21 फंदा हो जाएगा तो इसको हम बढ़ाना बंग कर देंगे, जैसे देखिए यहां जो है इससे ही निकालके हम फंदा बढ़ाएंगे, इस तरह से हम फंदा बढ़ाके, इसको हम सिधा सिधा ही बुनेंगे, इस तरह से, अल्टी सलाई भी हम सिधा ही बुनेंगे, देखिए अब यहां 21 फंदा हो गया, अब हम यहां बीच में दू फंदा, दू सलाई, दू सरी, दू फंदा नहीं, दू सलाई, बिना बढ़ाये गए, बिना घटाये गए, शिधा सिधा बुन लेंगे, एक फंदा यह है, सबी फंदे को सिधा की तरफ से भी सिधा और उल्टा की तरफ से भी सिधा बुन के पूरा करेंगे, अब देखिए हम यहां दू सलाई, बिना बढ़ाये घटाये, प्लेन बुन लिए, अब हम यहां पहले हम बढ़ाये, अब हम इसको घटाएंगे, पहला फंदा इसे उतार अब आम दू फंदा का एक फंदा कर लेंगे, दू फंदा का एक फंदा किये, फिर सब फंदे को सिधा सिधा बुनते उजे, इस सलाई को पुरा करेंगे, उल्टी तरफ से भी हम सिधा ही बुनेंगे, देखिए, फिर हम सिधी तरफ से पहला फंदा को उतार लिए, इसको फंदू का एक किये, इसी तरह हम घटाते हुए, जब में दस फंदा बच जाएगा, तो हम फिर बताते हैं, अभी हम इसी तरह घटाते हुए पुरा बिनेंगे, और हमेशा सिधा सिधा ही इसको बिनके, इस तरह से हम पहला फंदा को उतार लिए, और ये दो फंदा का एक फंदा कर लिए, इस सिधा बिनते हुए, दो फंदा का एक फंदा कर लिए, जब मेरा दस फंदा इस पर बच जाएगा, तो हम फिर उसको दस सलाई बुन लिएगे इसी तरह हम घटाते हुए, दस फंदा तक पहुंच जाएंगे, जब यह मेरा पट्टी बन के तियार हो जाएगा, यह पुरा घटा के, तब यहां उपरी पोर्शन से फंदा उठाएंगे, यह फंदा 70 से 72 फंदा होता है, दो साल के बच्चे तक का, जब यह फंदा उठा ले प्लेन बुरने के बार हम यह डिजाइन बनाना शुरू करेंगे, तो देखिए हम डिजाइन कैसे बनाएंगे, अब यह हम धागा, दूसरे कलर का उन जोड देंगे, इसको हमने जोड लिया, हम दो फंदा हम इससे बनेंगे, एक फंदा इससे बनेंगे, फिर हम तीन फंदा बीच में, डार्क कलर से बनाएंगे, और एक फंदा इससे बनाएंगे, तीन और एक फंदा इससे बनाएंगे, तीन फंदा डार्क कलर, एक फंदा इससे बनाएंगे, लाइट कलर, फिर तीन फंदा डार्क कलर, एक फंदा इससे बनाएंगे, लाइट कलर, लास्ट में में यह दो फंदा डार्क कलर से बनाएंग टेली तरफ से एक फंदा इसका बनाएंगे अब यहां हम तीन फंदा लाइट कलर का बनाएंगे और एक फंदा डार्क कलर से बनेगे एक फंदा डार्क कलर का और थ्वासा हमेशा लूज ही बनाएंगे जिसे कि ये टिजाइन सिकुरे न सी तरह फिर हम इधर से तीन और एक के रेशियो में पूरा सलाई बना लेंगे तीन फंदा लाइट कलर एक फंदा डार्क कलर फिर हम दो सलाई इस लाइट कलर से पुरा बुन देंगे पूरे दो सलाई लाइट कलर से बना लेंगे अब चार सलाई हम डार्क कलर वाले दागे एक के पुलेन बना लेंगे सीधा उल्टा है हम देखिए यह डिजाइन बन गया अब हम यहां फिर दूसरा डिजाइन इस डिजाइन को बनाएंगे अब हम बीच वाले इस डिजाइन को बनाएंगे देखिए जिस फंदा को हमने पहले बुना है उसको हम इसे उतार लेंगे अब इस फंदे को हमने पहले उतारा था अब हम इसको बूनेंगे फिर इसको उतार लेंगे इसको फिर बून देंगे उल्टी तरफ से इसी तरह जो बूने है उसको बूनेंगे जिसको उतारे है उसको उतार लेंगे जैसे हम इसको बून लेंगे इसको उतार लेंगे इसको बूनेंगे इसको उतार लेंगे छे सलाई इसी तरह करना है चार फंदा बूनना है चार फंदा उतारना है अब यह डिजाइन बन गया है अब हम इसको क्या करेंगे एक फंदा तो शुर्वला सिधा बून लेंगे धागा आपनी तरफ करते हुए शारे फंदे को हम इसको उल्टा उल्टा बून लेंगे उल्टी तरफ से सभी फंदे को हम उल्टा बून लेंगे रखे यह डिजाइन यह बन गया अब फिर जब दूसरा डिजाइन सुरू करेंगे तो यहां लाइट दिये हैं इसके उपर यह डार्क कलर से बनाएंगे और डार्क कलर के ऊपर यह लाइट कलर का बनाएंगे तो इस तरह से यह बनाया है, यहां से फंदा उठाया, इसमें टोटल बहुततर फंदे हैं, उसके बाद 6 काटा, 6 सलाई बुनने के बाद हमने ये डिजाइन बनाया, फिर बीच में 4 सलाई बनाये, फिर इस डिजाइन को बनाये, अब जैसे लाइट पे डार करके इसको बना दिया, फिर बीच मे हैं चार सलाई प्लेन बून के इस डिजाइन को रिपिट किये हैं अब यह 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 देर से दो साल के बच्चे का टोपी हैं अब ऐसे आप इंची टेप से नाप पिये तो यहां से यहां तक टोटर साथ इंची है, ऐसे आप इंची टेप अगर आपके पास नहीं है, तो इस तरह से हम अंगुल से नापके, दस अंगुल बुन लेंगे, आठ अंगुल बुनने के बार, हम यहां से हम फंदा को घटाना शुरू कर देंगे, तो जैसे हम लोग गला बुनते हैं, भी गला बनाते हैं, तीन का एक करके, उसी तरह हम पांच सलाई पे, पांच फंदा पे हर तीन का एक कर देंगे, दखिए हम ने यह तीन का एक किया, बीच में पांच फंदा, सिधा भी ने फिर तीन का एक, इसी तरह हम करते हुए पूरे क बुन दिये, यह हम चार बार रिपिट किये हैं, चार बार तीन का एक किये, उसके बाद सभी फंदे को एक साथ, इसे हम बंद कर देंगे, एक साथ, यह टोपी त्यार हो गया, और इसका हम पीछे से सिलाई कर देंगे, यहां पे हम एक उनका फूल बना के लगा देंगे बच्चों के लिए बहुत ही खुबसूरा टोपी बनके तयार है यह पूरा कान और गला सब को कौभर करके रखता है पूरा धक के यहां पे हम डोरी लगा देंगे जिससे की यहां बांध लेंगे और देखिए यह कितना खुबसूरा टोपी बनके तयार है बच्चा को पहनाने में भी शुबधा होती है बच्चा खोल भी नहीं पाता है इस टोपी को और अराम से पहन के राता है तो अगर यह टोपी का डिजाइन आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें शेर करें अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किये हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि मैं एक अच्छा से अच्छा डिजाइन लेके आपके पास आऊं और आप लोग को बताऊं तो सब्सक्राइब कीजिए जिससे कि मेरा होसला वर है कि आप लोगों ने मे वीडियो को पसंद किया, देखा, चली दन्यवाद